रूट एक सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है किसी भी एग्जाम के लिए। हम बेसिक से रूट को समझ रहे हैं। सबसे पहले हमने जोड़, घटाना, गुणा, भाग सीखा। अब हम सीखने जा रहे हैं root sankhyaon ka pakshantar यानी transposition of root numbers कैसे करते हैं। देखिए इसी से संबंधित एग्जाम में क्वेश्चन आया था, इसको भी हम लोग देखेंगे। देखिए कुछ शब्द होते हैं जो ज़्यादातर जोड़े में पढ़े जाते हैं। बचपन से आप लोग भी इसी तरह पढ़ते रहे होंगे कि जोड़, घटाना, गुणा, भाग, वर्ग, वर्गमूल, घन, घनमूल, इसी तरह से आप लोग पढ़ते थे। तो ये जोड़े में ही पढ़े जाते हैं, बस यही आपको समझना है। देखिए पक्षांतर यानी जब ट्रांसपोजिशन का मतलब क्या होता है, जब बराबर के उधर कोई चीज़ ले जाई जाती है तो उसे हम क्या बोलते हैं, पक्षांतर करना। तो अगर जोड़ का चिन्ह है तो बराबर के उधर जाता है तो किस में बदल जाता है, घटाना में बदल जाता है। और घटाना का चिन्ह होता है तो किस में बदल जाता है, जोड़ में बदल जाता है। इसीलिए इसको हम लोग ऐसे जोड़े में पढ़ते हैं, जोड़, घटाना और गुणा, भाग। क्यों? क्योंकि गुणा का चिन्ह अगर होता है तो पक्षांतर करने पर किस में बदल जाता है, भाग में बदल जाता है। और भाग का चिन्ह होता है तो पक्षांतर करने पर किस में बदल जाता है, गुणा में बदल जाता है। ऐसे ही देखिए ये दो पढ़ते हैं हम लोग कि वर्ग, वर्गमूल, घन और घनमूल। यानी अगर इस तरह का चिन्ह जो होता है जिसमें कुछ भी यहाँ पर नहीं लिखा होता तो ये वर्गमूल का चिन्ह कहलाता है। तो अगर कोई संख्या बराबर के इधर वर्ग में लिखी है तो उधर जाकर के चिन्ह किसका हो जाएगा, वर्गमूल का हो जाएगा। ऐसे ही यहाँ पर देखिए ये ऐसे वर्गमूल का चिन्ह, लेकिन यहाँ पर तीन लिखा है तो इसे हम बोलते हैं घनमूल। क्या बोलते हैं इसे, घनमूल। अगर कोई संख्या क्यूब में लिखी है तो बराबर के उधर जाने पर उसमें cube root का चिन्ह आ जाता है। जो भी चीज़ हमने आपको समझाई है वो यहाँ पर अच्छे से समझ में आएगी क्वेश्चन से। हमने आपको सिखाया कि जोड़ा जो होता है, जोड़ और घटाने का गुणा भाग का वर्ग वर्गमूल घन घनमूल। तो पक्षांतर करने पर यही चीज़ें, जैसे जोड़ होगा तो बराबर के उधर जाएगा तो घटाना में बदल जाएगा, गुणा होगा तो बराबर के उधर जाएगा तो भाग में बदल जाएगा, वर्ग होगा तो वर्गमूल में, घन होगा तो घनमूल में। अब यहाँ देखिए जरा, x प्लस पाँच बराबर सात लिखा है तो यहाँ पर पाँच किस में लिखा है, प्लस में। अब बराबर के उधर जाएगा तो किस में बदल जाएगा, घटाना में। हमने बताया आपको कि जोड़ किस में बदल जाता है, घटाना में। तो बराबर के इधर गया तो किस में बदल गया, घटाना में। इसी को हम क्या बोलते हैं, पक्षांतर बोलते हैं। बात समझ में आई। अब जैसे यहाँ पर देखिए, यहाँ किस में है, माइनस में, उधर जाएगा तो किस में हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा। तो ये सात प्लस पाँच हो गया, सात पाँच कितना हो गया, बारह। इस तरह से हम लोग क्वेश्चन करते हैं। यहाँ पर देखिए गुणा में है तो गुणा होगा तो पक्षांतर के उधर करने पर किस में बदल जाएगा, भाग में बदल जाएगा। तो x बराबर क्या आएगा, छः ऐसे लिखा रहेगा और ये दो से भाग कर देंगे तो दो एक कम दो, दो तीन छः, तो इस तरह से आता है। यहाँ पर देखिए छः किस में लिखा है, भाग में लिखा है, तो उधर जाएगा तो किस में बदल जाएगा, गुणा में बदल जाएगा। बस पक्षांतर करने में हम इस जोड़े को ध्यान रखते हैं, जोड़ घटाना गुणा भाग वर्ग वर्गमूल घन घनमूल। तो दो गुणा छः हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, बारह।
अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर वर्ग में संख्या लिखी है तो उधर जाएगी तो किस में हो जाएगी, ये वर्गमूल में हो जाएगी, यानी ये ऐसे हो जाएगा। बात समझ में आई। और चार का वर्गमूल क्या होता है, दो होता है। यहाँ पर देखो x की घात तीन बराबर आठ, संख्या किस में है, घन में यानी क्यूब में है, तो उधर जाएगा तो किस में हो जाएगा, cube root में हो जाएगा, यानी ऐसे हो जाएगा। और cube root कैसे निकालते हैं, देखो आठ है, यहाँ पर जो संख्या लिखी होती है इसके गुणनखंड हम करते हैं, दो से दो चौको आठ, दो से दो दूनी चार, दो से एक। जो भी संख्या यहाँ लिखी होती है, जैसे यहाँ तीन लिखा है तो तीन तीन के जोड़े में से एक बाहर निकाल लेते हैं। तो देखो यह तीन दो में से एक दो बाहर निकाल लिया, तो आठ का cube root कितना होता है, दो होता है। तो यही पेयर आपको ध्यान रखना है कि Pakshantar करने में जोड़ घटाना, गुणा भाग में, वर्ग वर्गमूल में, घन घनमूल में बदलता है। अब देखिए ये एक रेलवे के एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन करते हैं। यहाँ पर देखो इस पूरे में किसका चिन्ह लगा हुआ है, वर्गमूल का चिन्ह लगा हुआ है। तो इस वर्गमूल के चिन्ह को हम हटाना चाहते हैं तो क्या करें, Pakshantar कर दें। यानी इस वर्गमूल के चिन्ह को जब हम हटाएंगे तो Pakshantar करने पे वर्गमूल किस में बदल जाता है, बराबर के उधर जाने पर वर्ग में बदल जाता है। वर्ग वर्गमूल में, घन घनमूल में, इस तरह से बदलता है। तो इसको नीचे वाले को ऐसे ही लिखो, पहले जो भी लिखा है इसको ऐसे ही लिखो, बराबर ये पूरे में लगा है, देखो ये वर्गमूल का चिन्ह, तो बराबर के उधर जाएगा तो ये वर्ग में हो जाएगा, यानी हो जाएगा छः का वर्ग। तो अब इसको जरा सॉल्व करो पहले, तीस plus under power three x बराबर छः का स्क्वायर कितना हुआ, छत्तीस। अब यहाँ देखो ये तीस प्लस में है तो उधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, यानी जोड़ किस में हो जाता है, घटाना में हो जाता है। तो छत्तीस माइनस तीस कितना आ गया, छः आ गया। अब देखो यहाँ पर, यहाँ क्या लिखा है, यहाँ cube root लिखा है यानी घनमूल लिखा है। तो घनमूल जब उधर Pakshantar होगा तो किस में हो जाएगा, तो ये हो जाएगा घन में। घन किस में, घनमूल में, घनमूल किस में, घन में। तो x का मान कितना आ जाएगा, छः का क्या हो जाएगा, क्यूब हो जाएगा। तो छः का क्यूब मतलब दो सौ सोलह, तो x का मान यहाँ से आ जाएगा दो सौ सोलह। ये छोटी छोटी बातें हैं, लेकिन देखिए क्वेश्चन में अप्लाई होती हैं, तो क्वेश्चन कैसे कर पाओगे जब तक आप ये छोटी छोटी बातों को नहीं सीखोगे। तो छोटी सी बात थी root sankhya ka pakshantar, लेकिन ये क्वेश्चन में कैसे अप्लाई हुई ये भी हमने आपको दिखा दिया। चलिए मिलते हैं अगले video में किसी नए कॉन्सेप्ट को लेकर के। Bye bye, take care.